Reliance के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आए हैं, कैसे नतीजे आए हैं, जियो है, रिटेल है, ऑयल टू केमिकल, उन सब बिजनेस ने कैसा परफॉर्म किया है, मैनेजमेंट ने क्या कहा है इन रिजल्ट्स के बारे में, सब कुछ दोस्तों इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। सबसे पहले रिजल्ट पर इंपॉर्टेंट चीज है, जो एबिटा जो है 40,000 करोड़ से ऊपर है, 45% इंक्रीज हुआ ईयर टू ईयर, मतलब अप्रैल से जून पिछले साल और इस साल अप्रैल से जून, ठीक है, ये कंपैरिजन है। 19,443 करोड़ का प्रॉफिट ओवरऑल जो आप देख सकते हैं consolidated 40% year on year increase हुआ है। फिर ऑयल टू केमिकल जो बिजनेस है हाईएस्ट एवर क्वार्टरली रेवेन्यू हुए हैं। फिर best ever quarterly revenue Reliance का जो रिटेल बिजनेस है और जियो प्लेटफॉर्म है वहां पर हमको देखने को मिला है। उसके बाद जो कंसोलिडेटेड नंबर, अगर आप अगर आप टोटल ग्रॉस रेवेन्यू देखेंगे तो 2.4 लाख करोड़ ये रेवेन्यू हुए हैं, जो कि पिछली बार से 53% ऊपर है। नेट प्रॉफिट हमने देखा 40% ऊपर है, 19,000 करोड़ से ऊपर। कैश प्रॉफिट लगभग 32,000 करोड़ के आसपास आपको देखने को मिल सकते हैं। फिर अब जियो का जो प्लेटफॉर्म है उन्होंने कैसा परफॉर्म किया है, तो देखिए पिछले साल के मुकाबले 23% का ग्रोथ है, आप देख सकते हैं बाईस हजार दो सौ सड़सठ करोड़ का उन्होंने रेवेन्यू किया था, जो इस बार 27,527 करोड़ का रेवेन्यू है और नेट प्रॉफिट 4,530 करोड़ है। दूसरी चीज, अगर आप क्वार्टर फोर के साथ भी कंपेयर करते हैं, मतलब यही इसी साल का जनवरी से मार्च 2022, तो रेवेन्यू भी बढ़ रहा है, प्रॉफिट भी बढ़ रहा है और अगर आप देखेंगे मार्जिन्स जो है वो भी स्ट्रांग है, 46 से 49% के बीच में है। फिर अब रिटेल का बिजनेस जो कि बहुत हद तक कोविड की आ, उसको एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा था, फुटफॉल्स नहीं हो रहे थे, तो एक अच्छा ये समय गया है, तो ये खासकर ये तीन महीने जो हैं तो देख सकते हैं आप 52% रेवेन्यू ग्रोथ हुआ है, आप देख सकते हैं 38,547 करोड़ से 58,554 करोड़। फिर यहां पर अगर आप एबिटा देखेंगे 3,837 करोड़ का, तो एबिटा डबल हुआ है जो हमको देखने को मिल रहा है इस बिजनेस में जब हम रिटेल की बिजनेस की बात कर रहे हैं। उसके बाद ऑयल टू केमिकल बिजनेस बहुत बड़ा प्रॉफिट हुआ है, जहां पर ऑयल के प्राइस वोलेटाइल थे, जिसकी वजह से इस बिजनेस को बड़ा फायदा हुआ है। अब देख सकते हैं 56% यहां पर जो रेवेन्यू है वो बढ़े हैं एक लाख करोड़ से एक लाख इकसठ हजार करोड़ हुए हैं, तो ये एक बड़ा नंबर है। मार्जिन्स थोड़े से बढ़े हैं, 12.3% का यहां पर मार्जिन है, बाकी एबिटा भी यहां पर बढ़ा है, जो कि ये नम, ये नंबर्स जो है थोड़ा वोलेटाइल बिजनेस है, लेकिन ये एक स्ट्रॉन्ग बिजनेस देखने को मिला है। तो मैनेजमेंट ने क्या कहा है, मिस्टर मुकेश अंबानी जो चेयरमैन है उन्होंने कहा है कि अभी Reliance का फोकस अभी इंडियन एनर्जी सिक्योरिटी में है, तो जो सोलार है, एनर्जी स्टोरेज सॉल्यूशन है, हाइड्रोजन का जो इकोसिस्टम है, तो उसके लिए वो पार्टनरशिप कर रहे हैं टेक्नोलॉजी लीडर्स के साथ। तो क्लियरली एक जगह में जो कुछ बिजनेस बिल्कुल स्टेबल है, जैसे O2C business है, फिर एक्सप्लोरेशन का बिजनेस है, फिर अभी जियो और रिटेल बिजनेस भी धीरे-धीरे स्टेबलाइज हो रहा है, लेकिन अभी Reliance अगला जो बिजनेस है जहां पर फोकस कर रही है वो है पूरा रिन्यूएबल पर, ग्रीन एनर्जी पर, सोलार पर। तो ये एक इंपॉर्टेंट बिजनेस है जिस पर नजर नजर रखी जा सकती है। अभी भी वो एक रुपए का भी रेवेन्यू नहीं कर रहा है क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट का टाइम है, तो इन्वेस्टमेंट हो रही है, लेकिन एक फ्यूचर में एक बहुत बड़ी थीम बनकर उभर कर आ सकती है और कुछ कंपनियां यहां पर एग्रेसिवली काम भी कर रही है। तो ओवर O2C जो बिजनेस है वहां पर भी स्ट्रांग जो है बिजनेस हुआ है। फिर एआरपीयू, अब जियो एआरपीयू मतलब जब भी जियो का आप कंपेयर करें या वोडाफोन या एयरटेल को कभी भी आप कंपेयर करें तो इसको कहते हैं एवरेज रेवेन्यू पर यूजर, मतलब एक एक यूजर से कितना उन्होंने रेवेन्यू कमाया कंपनी ने, तो ये 175.7 है। तो और ये पिछले साल के मुकाबले 27% का ग्रोथ है। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं कंपनियां अपना जो प्राइस है वो बढ़ा रही है, जो बिल्कुल आप भी देख सकते हैं जियो का प्राइस अभी थोड़ा बढ़ रहा है। तो ये जो एक तरीके से जो फायदा है, ठीक है ना, वो कंपनियों को मिल रहा है, एआरपीयू बढ़ रहा है और एआरपीयू बढ़ता रहे तो टेलीकॉम कंपनीज के लिए प्रॉफिट है। जो अगर आप देखेंगे फोर लगभग 41 करोड़ से ऊपर के अभी कस्टमर्स हैं। फिर रिटेल का जो बिजनेस देखेंगे वो भी प्री कोविड लेवल से अभी हम देख सकते हैं कि ऊपर जा चुका है। बाकी कंपनी के पास 2.05 लाख करोड़ का कैश इक्विवेलेंट है और डेट थोड़ा ज्यादा है, 2.63 लाख करोड़ का डेट Reliance के पास है। और अभी फाइनेंस कॉस्ट भी इंक्रीज हुए हैं क्योंकि रेट हाइक हुआ है, फिर करेंसी डिप्रिसिएशन, तो इन सब चीजों के लिए तो ओवरऑल डिसेंट नतीजे आए हुए हैं जब हम Reliance की बात कर रहे हैं। लेकिन ये सिर्फ फर्स्ट कट है, ठीक है ना, सिर्फ रिजल्ट आया है और मैं आपको इंपॉर्टेंट सिर्फ नंबर ही बता रहा हूं, लेकिन डिटेल एनालिसिस इसकी होगी अगले कुछ दिनों में। जब ये तो नंबर हुए हैं, नंबर की जब एनालिसिस होगी, फिर उसके बाद जो एनालिस्ट हैं, जो ब्रोकरेजेस हैं, वो नए टारगेट लेकर आएंगे, नई चीजें वो बताएंगे एनालिसिस करके, तो वो सब चीजें का भी हम लोग एनालिसिस करेंगे। तो उसके बारे में भी हम इस वीडियो, अलग कोई वीडियो है वहां पर भी हम बता देंगे नए टारगेट्स के साथ कि कैसा रिजल्ट आया। तो इंपॉर्टेंट हमने यहाँ पर नंबर डिस्कस किए, जहां जो देख के फर्स्ट कट में तो यही लग रहा है कि एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ यहाँ पर बिजनेस का हुआ है जो देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल डिसेंट नतीजे आए हैं, बट एक बार हम वेट कर लेते हैं ब्रोकरेजेस के टारगेट का दोस्तों। और दूसरी चीज और इनफैक्ट वो आखिरी चीज है, अगर आप मार्केट में नए हैं और आप इन्वेस्टिंग को सीखना चाहते हैं तो बहुत सारे कोर्सेस हैं जो आप Fingrad में एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगर आपको फंडामेंटल एनालिसिस सीखनी है या फिर आपको म्यूचुअल फंड्स के बारे में, पर्सनल फाइनेंस के बारे में सीखना हो तो।
आप उनको भी एक्सप्लोर कर सकते हैं, जहां पर पूरा प्लेटफॉर्म 50 से ज्यादा यहां पर कोर्सेस है, आपको 1999 में पूरा प्लेटफॉर्म आपको मिल जाएगा और आपको ये सब कोर्सेस और वेबिनार्स भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना समय दिया। Thank you very much दोस्तों।